C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी।
अध्याय चौदह, बरखा और मेघा, पृष्ठ संख्या पिचासी। मिलकर पढ़िए।
एक बार की बात है, दो सहेलियाँ थीं, एक मुर्गी और एक बत्तख। मुर्गी का नाम था मेघा, बत्तख का नाम था बरखा। उनके तीन-तीन बच्चे थे। वे सब मेला देखने दूसरे गाँव जा रहे थे। रास्ते में नदी आ गई। मेघा ने कहा, हम नदी कैसे पार करेंगे? हम तो डूब जाएँगे। बरखा ने कहा, हम सब तैरकर नदी पार कर लेंगे। मेघा ने पूछा, वो कैसे?
इस पृष्ठ पर दिए गए पहले चित्र में एक बतख, एक मुर्गी और उनके तीन-तीन बच्चे कहीं जा रहे हैं। दूसरे चित्र में बतख, मुर्गी और उनके सभी बच्चे नदी के किनारे रुक जाते हैं। पृष्ठ संख्या छियासी।
बरखा ने सबको पास बुलाया और अपनी जुगत बताई। सब खुशी से उछल पड़े, हुर्रे! वे सब नदी पार कर गए।
आस्तिक सिन्हा, साभार, फिरकी बच्चों की, NCERT. इस पृष्ठ पर दिए गए पहले चित्र में बतख के बच्चों की पीठ पर मुर्गी के बच्चे बैठकर नदी पार कर रहे हैं, जबकि बतख की पीठ पर मुर्गी बैठने की तैयारी कर रही है।
बातचीत के लिए।
एक, मेघा और बरखा ने बच्चों के साथ नदी कैसे पार की?
दो, मेघा और बरखा के बच्चों ने मेले में क्या-क्या किया होगा?
तीन, मेले से घर लौटते समय मेघा और बरखा के बच्चे आपस में क्या बातें कर रहे होंगे?
चार, मेला आपके घर से कितनी दूर लगता है? आप वहाँ कैसे पहुँचते हैं? पाँच, नीचे दिए गए चित्र को देखिए और गिनकर बताइए कि मुर्गी और बत्तख के कितने-कितने बच्चे हैं।
इस चित्र में मुर्गी और बत्तख के कुछ बच्चे हैं।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा एक की हिंदी की ध्वनि पुस्तक सारंगी। वाचन स्वर असर नवाज़ उस्मानी और सुम्बुल शकील। तकनीकी निर्देशन बटी लैंग लिंगदोह। ध्वन्यांकन मयंक कुमार। निर्माण सहायक तनु गुप्ता। निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.